अंकर्म फोकर की रहना है आफिस में भी अपना काम करना है परंतु उसमें भी जास्ती बोलना नहीं होता है और सबैप्रेक्टिस करो के बिनकुल मीठा होकर की रहना है कोई को भी दुख नहीं देना है लडाई यादी करना वैबनस्य में रहना, इर्षा करना ये भी तो क्रोध है ना हाला कि सबसे बड़ा दुश्मन है काम विकार दूसरे नमबर में क्रोध आता है एक दुख दुख पहुँचाते है क्रोध से देखो कितनी लडाई यादी हो जाती है अब बच्चे जानते हैं इस सक्यूग में तो क्रोध होता ही नहीं है वहां क्रोध क्यों नहीं होता है क्योंकि वहां सत्त की दुनिया है सत्त बाप की स्थापन की हुई दुनिया है सत्त बाप को निराकारी निर्विकारी है सत्त की जो भी आत्मे होंगी अपन को निराकार आत्म समझने वाले होंगी देबन होगा ही नहीं तो क्रोध भी होगा नहीं ये क्रोध है रावनपने की निशानी है प्रोदवानों को इखा जाता है आशुरी संप्रदा है भूत की जैसे प्रवेश्ता हो जाती है भूत खुद भी तपता है और फिर और उनको भी तपाता है इससे कितनी यह शान्ती हो जाती है तो साइलेंस में रहना है कुछ भी बोलना नहीं है अब उन दुनिया के मनुश्यों को तो इससे बात का ज्यान ही नहीं है वो तो क्रोध ही करेंगी क्रोध वाले के साथ क्रोध करने से लड़ाई लग जावेगी तो बाप समझाते हैं यह बहुत बड़ा बुरूत इस बूत को युक्ती से भगाना है मुक से कोई भी करवा सब्द नहीं निकालना यह बहुत ही नुक्सांकारी है और यह भी जानते हो कि विनास भी क्रोध से होता है और विकारों से विनास नहीं होता है घर घर में जहां जहां क्रोध होता है वहां बहुत असंती है प्रोध किया तो जरूर तुम बाप का नाम बदराम कर देंगे अब भूतों को भगाना है एक बार भगाया तो फिर आधा कल्प के लिए बहुत यह नापैद हो जावेंगे यह पांच विकार अभी फुन फोर्स में है प्रोध कर देंगे रचाद प्रोध कर दो एुन पैद गजड़े